Welcome to the online classes students. आज हम पढ़ने वाले हैं Homophones. ग्रामर का टॉपिक जो है आज हम ले रहे हैं Homophones. तो स्टूडेंट्स हम जानते हैं सबसे पहले Homophones होते क्या है। हमने कई बार ऐसे शब्द सुने होंगे, दो अलग-अलग शब्द जिनका उच्चारण जो है, प्रोनाउंसिएशन जो है वो सेम होता है, वो सुनने में एक जैसे सुनाई पड़ते हैं, पर जो उनकी स्पेलिंग होती है, ठीक है, और क्या स्पेलिंग यानी कि वर्तनी और जो है मीनिंग अर्थ वो अलग होता है, ठीक है। ऐसे शब्द जिनका वर्तनी और अर्थ अलग-अलग होता है पर उनका उच्चारण एक सा होता है, यानी कि सुनाई देता है एक जैसा, उन्हें हम Homophones बोलते हैं। तो क्या जाना हमने, Homophones किसे बोलते हैं? जब दो शब्दों की वर्तनी तथा अर्थ अलग-अलग हो किंतु उनके जो है स्पेलिंग, प्रोनाउंसिएशन, उच्चारण जो है समान हो तो उन्हें हम Homophones कहते हैं। इन्हें हल करने के लिए हमें ऐसे शब्दों के अर्थ का ज्ञान होना चाहिए। अगर हमें शब्दों का अर्थ ही नहीं पता तो हमें कैसे पता चलेगा कौन सा क्या है, है ना। तो उनका ज्ञान होना अनिवार्य है। इसके लिए हमें क्या है, पॉकेट डिक्शनरी का प्रयोग भी करना चाहिए। बाकी नीचे हमारे पास क्या है, संक्षिप्त सूची जो है वो यहाँ दी जा रही है। तो सबसे पहले यहाँ पर पे प्रश्न ये आएगा, Homophones ये क्या होते हैं, ठीक है। इसे अब हम सॉल्व करते हैं। Homophones क्या होते हैं, इनके अर्थ, इनकी वर्तनी, अर्थ यानी कि मीनिंग, वर्तनी यानी कि स्पेलिंग, ये क्या होते हैं, ये होती है अलग, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पर पे देखें, इनका जो उच्चारण होता है, इनका उच्चारण यानी कि प्रोनाउंसिएशन जो है वो क्या होता है, सुनने में ये क्या है, एक से सुनाई देते हैं। प्रोनाउंसिएशन जो है वो एक जैसा होता है, ठीक है, वो होता है एक समान, ठीक है, ये क्लियर है। अभी हम क्या करने वाले हैं, अभी हम देखेंगे ऐसे बहुत से Homophones जिनके हम अर्थों का भी ज्ञात करेंगे, स्पेलिंग्स पे भी देखेंगे। तो हमें किस चीज पे ध्यान देना है कि क्या उनकी जो मीनिंग है और जो स्पेलिंग है वो कहीं से भी सेम है, और अगर नहीं तो उनका उच्चारण कैसे सेम है, तो हम देखते हैं, ठीक है। Homophones की जो हमें यहाँ पे सूची दी गई है पूरी। अब हम फर्स्ट वर्ड से हमारे शुरू करते हैं। पहला जो हमारे पास शब्द है उससे, यहाँ पे पहला शब्द है हमारा फेयर, ठीक है। क्या दिया हुआ है, F A I R, फेयर और F A R E fair ठीक है, सुनने में तो दोनों सेम पढ़ रहे हैं। फेयर और फेयर ठीक है? फेयर और फेयर तो पहले वाले फेयर का मतलब क्या होता है? एफ़ ए आई आर उसका मीनिंग क्या होता है? उसका मीनिंग है मेला, ठीक है? और एफ़ ए आर ई का मतलब होता है किराया, ठीक है? पर इनका उच्चारण क्या है? एक सा है। तो कई बार हम ऐसे जो है कंफ्यूज होकर के भी गलत स्पेलिंग लिख लेते हैं। तो हम क्या देखेंगे? एफ़ ए आई आर का मीनिंग है मेला और एफ़ ए आर ई का मीनिंग क्या है? यहाँ पे किराया, ठीक है? ये क्लियर है? फिर नेक्स्ट चलते हैं हम देयर और देयर का जो हमारे पास वर्ड है टी एच ई आर फिर नेक्स्ट शब्द क्या है हमारे पास? T H E I R तो इन दोनों के बीच का जो हम डिफरेंस है वो समझते हैं, इनका अर्थ क्या है? पहले अर्थ जानते हैं। टी एच ई आर यानी कि देयर का मतलब क्या है? वहाँ। T H E I R का मतलब क्या होता है? उनका। तो यहाँ पर पे हम क्या देख रहे हैं? यहाँ पे जो वर्तनी स्पेलिंग है, उसमें क्या है? डिफरेंस है। वो थोड़े से क्या है? अलग है। ठीक है? तो यहाँ पर पे हम क्या देख रहे हैं? हमने देखा कई बार हम ऐसे कंफ्यूज होकर के भी क्या करते हैं? इन दोनों की स्पेलिंग में कंफ्यूज होके एक दूसरे की जगह इनका इस्तेमाल कर लेते हैं। ठीक है? तो पहला वर्ड हमने देखा फेयर और दूसरा देखा देयर इनके उच्चारण देखे, ठीक है? पर इनकी जो स्पेलिंग है, वर्तनी और मीनिंग यानी कि अर्थ जो है वो क्या है? अलग अलग है। नेक्स्ट हमारे पास वर्ड है न्यू और न्यू यानी कि एन ई डब्ल्यू इस न्यू का क्या मतलब होता है? नया। और के एन ई डब्ल्यू का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में ज्ञात होना या पता होना। ठीक है? अगर हमें किसी चीज़ के बारे में पता होगा तो हम किसका इस्तेमाल करेंगे? के एन ई डब्ल्यू और कोई चीज़ नहीं है और हमें बताना है तो किसका इस्तेमाल होगा? एन ई डब्ल्यू ठीक है, ये क्लियर है? नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पे हियर और हेयर तो यहाँ पर पे हम देख रहे हैं हियर और हेयर में डिफरेंस। Here का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में अगर हम सुनते हैं तो हम उसे बोलते हैं hear H E A R और किसी चीज़ को बताना है कि कोई चीज़ यहाँ पड़ी है तो उसके लिए हम हेयर बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पर पे हम देख रहे हैं हियर और हेयर। अब इनका अर्थ जान लेते हैं, हमने जान लिया सुनना और यहाँ होना। ठीक है, अब यहाँ हम देख रहे हैं इनकी स्पेलिंग जो है वो डिफरेंट है और इनके जो अर्थ है वो भी अलग है। ठीक है, तो नेक्स्ट हम देखते हैं पीस और पीस। पहली स्पेलिंग क्या लिखी है? P I E C E. इसका मतलब क्या होता है? इसका अर्थ होता है कोई टुकड़ा। पी ई ए सी ई का मतलब क्या होता है? पीस का मतलब क्या होता है? शांति। ठीक है, तो अब हम यहाँ क्या देख रहे हैं, दो ऐसे शब्द दिए गए हमें जिनका अर्थ जो है वो बिल्कुल अलग है, स्पेलिंग भी अलग है, पर इनका जो उच्चारण है वो क्या है, एक सा है, जिसे हम पीस पढ़ते हैं।
नेक्स्ट हमारे पास है वीक और वीक। तो वीक का क्या मतलब होता है? डब्ल्यू ई ए की। वीक का क्या मतलब हुआ? ये हुआ कमज़ोर। फिर आता है डब्ल्यू डबल ई के, यानी कि सप्ताह। सप्ताह के लिए हम डब्ल्यू डबल ई के वीक का इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ देख रहे हैं जो है शब्द है, इनके अर्थ अलग है, स्पेलिंग अलग है, ठीक है, वर्तनी अलग है, अर्थ अलग है, लेकिन इनका उच्चारण क्या है? सेम है। नेक्स्ट है डियर और डियर। पहला तो है डी डबल ई आर यानी कि हिरण, फिर है डी ई ए आर यानी कि किसी प्रिय को हम डियर बोलते हैं। तो इनकी जो उच्चारण जो है देखो और स्पेलिंग देखो, ये अलग है, ठीक है। नेक्स्ट हम चलते हैं, हमारे पास है पियर और पेयर। पियर तो होता है हमारे पास नाशपाती, और पेयर का मतलब क्या होता है? मतलब कोई जोड़ी, ठीक है। पी ई ए आर होती है पियर और पी ए I R होता है पेयर। अब इनका जो है यहाँ पे अर्थ देखेंगे अलग है, पर प्रोनाउंसिएशन उच्चारण जो है सेम है। वैसे ही हमारे पास यहाँ शब्द दिया गया है मीट, ठीक है, एम ई ई टी, ठीक है, एम डबल ई टी। फिर है M E A T, M double E T meet का मीनिंग होता है मिलना, M E A T meat का मतलब होता है मांस। अब मांस और मिलना दोनों कितने अलग अलग अर्थ हैं, ठीक है, स्पेलिंग भी अलग है लेकिन उच्चारण सेम है। R N R, our N R, ठीक है, आर ही बोलते हैं इसको, आर मतलब हमारा, आर मतलब है, ठीक है, ओ you are मतलब हमारा, our, A R E R मतलब है है, ठीक है। नेक्स्ट है बीट और beat, B E A T, B E A T beat का मतलब है चुकंदर, और B double E T, B A T का मतलब है पीटना, और बी डबल ई टी का मतलब है चुकंदर। तो इनका प्रोनाउंसिएशन सेम है लेकिन अर्थ अलग है, स्पेलिंग भी अलग है। सीरियल और serial, S E R I A L यानी कि क्रम संख्या, C E R E A L यानी कि अनाज, सीरियल और सीरियल। अब हम इसमें देख रहे हैं अर्थ कितना अलग है। एस से जो सीरियल स्टार्ट हो रहा है उसका मतलब है क्रम संख्या, सी से जो हो रहा है उसका मतलब है अनाज, पर इनका जो प्रोनाउंसिएशन है वो सीरियल सेम है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं सी और C, C S double E C यानी कि देखना, एस ई ए सी यानी कि समुद्र। नेक्स्ट है seen, S E E N मतलब सीन, और एस सी ई एन यानी कि सीन। तो seen S double E N का मतलब है देखा हुआ, सीन का मतलब है दृश्य। वैसे ही यहाँ पर हमारे पास है थ्रू और थ्रू, ठीक है, थ्रू किसी चीज से आर पार या द्वारा, थ्रू का मतलब है फेंकना, T H R U W through का मतलब है फेंकना, T H R O U G H through का मतलब है आर पार। Seam S double E M और S E A M, S double E M seem का मतलब है प्रतीत होना। S C A M seam का मतलब है सीवन, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास टीम और टीम। टी ए एम टीम का मतलब होता है खिलाड़ियों का समूह और टी डबल ई एम का मतलब होता है बड़ी संख्या। रीड और read, R E A D read का मतलब होता है पढ़ना, R double E D read का मतलब होता है सर करना, ठीक है, सर करना। बीन और been, B double E been का मतलब है सहायक या क्रिया होना, कि I have been there, मैं वहाँ जा चुका हूँ। बी ई ए एन का मतलब होता है फली, bean. Tear, T E A I, T E A R, T E A R tear का मतलब होता है आँसू या फिर फाड़ना। टी आई ई आर का मतलब होता है पंक्ति, टीयर, ठीक है। तो हमने क्या देखा यहाँ पे, हमने Homophones देखे, ऐसे बीस Homophones देखे हैं जिनके जो है अर्थ जो है बिल्कुल अलग-अलग है, वर्तनी भी अलग है, पर उनके उच्चारण एक से हैं, ठीक है। तो हम इसकी मदद से जो है एक एक्सरसाइज जो हमारे पास ये पूरी करते हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर पे हमें शब्द दिए गए हैं, इनमें से एक जो है चूज करके सही भरना है। I can dash this paper sheet, tear का मतलब होता है पंक्ति और दूसरे वाले टी ए आर का मतलब होता है फाड़ना। तो कौन सा, I can tear, फाड़ सकते हैं हम। I like to eat bean या बीन, कौन सा बीन, फली खाते हैं हम, तो उसकी स्पेलिंग क्या है, B E A N. They dash English daily, वो क्या करते हैं, आर डबल ई डी या R E A D, they read English daily, पढ़ते हैं वे। A cricket dash has eleven player, a cricket team या टीम, टीम एक खिलाड़ियों का समूह, T E A M. They dash to be student, they seem to be students, वो स्टूडेंट्स की तरह प्रतीत होते हैं, ठीक है। ये तो थे हमारे पहले पाँच। I can tear this paper sheet, I like to eat bean, they read English daily. A cricket team has eleven players and they seem to be students. अब हम नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे six. Yesterday you dash a stone at dog, threw या थ्रू, थ्रू का मतलब होता है फेंकना, T H R E W. It's a lovely scene, यानी कि जो दृश्य है वो लवली है। What wheat is a cereal, cereal, cereal वो क्या है, अनाज है। नेक्स्ट है dash increases blood, beet increases blood, ठीक है, क्या इंक्रीज करता है, बीट रूट इंक्रीज करता है। We live dash here, हम इधर रहते हैं।
ठीक है, तो हमने क्या किया यहाँ पे, हमने पढ़ा Homophones के बारे में। तो स्टूडेंट्स वापस देख लेते हैं एक बार, Homophones होते क्या हैं। Homophones वे शब्द होते हैं जिनके जो है अर्थ और वर्तनी अलग होती है लेकिन उच्चारण सेम होता है, वो सुनने में दोनों जो है सेम सुनाई पड़ते हैं। ठीक है, तो ये था आज का हमारा Homophones का जो टॉपिक है वो। तो I hope आपको क्लियरली समझ आ गया होगा Homophones का concept. Okay students, so that's all for today. Thank you and have a nice day.